हेलो फ्रेंड, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल क्रिकेट पे। दोस्तों, आज आरपीएससी ने geography सब्जेक्ट का रिजल्ट वो जारी कर दिया है। मैं बात कर रहा हूँ RPSC first grade exam की। फ़र्स्ट ग्रेड में geography सब्जेक्ट का रिजल्ट है वो अभी अभी जारी हुआ है। अतः जिस भी अभ्यर्थी ने geography सब्जेक्ट से एग्जाम दी थी तो वो तुरंत जाइए आरपीएससी की वेबसाइट से रिजल्ट को चेक करिए कि आपका सिलेक्शन हुआ है या नहीं हुआ है। जिसका भी सिलेक्शन हुआ है उसको इस चैनल की तरफ से हार्दिक बधाई, मेरी तरफ से बहुत बहुत बधाई कि आपका जो टारगेट था वो आपने अचीव कर लिया है, उसके लिए आपको बहुत ज़्यादा बधाई बनती है। इसके अलावा दोस्तों, जिसका भी सिलेक्शन नहीं हुआ है वो भी हिम्मत बनाए रखिए, क्योंकि दो तीन मंथ में ही अगली एग्जाम है वो होने वाली है और उसमें इतना ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। इतना ज़्यादा का मतलब ये है कि लगभग ये भर्ती है वो तीन साल तक जाने वाली है, क्योंकि आप सबको पता है कि ढाई साल से ज़्यादा हो चुके हैं, लगभग एक दो मंथ भी और लग जाएंगे तो लगभग ऑलमोस्ट तीन साल हैं वो इस भर्ती को हो जाएंगे। और आगे जो एग्ज़ाम होने वाली है, जो अगली भर्ती है वो लगभग एक डेढ़ साल में कंप्लीट हो जाएगी। दोस्तों विश्वास बनाइए आप, लगभग वो भर्ती बहुत जल्दी कंप्लीट होगी, क्योंकि बहुत तेज़ गति से पद वो शिक्षा विभाग में खाली हो रहे हैं। इस पर हम एक दूसरे वीडियो में बात करेंगे, लेकिन इस वीडियो में हम बात करेंगे geography सब्जेक्ट की मेन और waiting लिस्ट की कट ऑफ है वो क्या गई है और प्रोविजन लिस्ट की कट ऑफ से कितनी ज़्यादा है वो कट ऑफ गई है। इसके अलावा दोस्तों, जो मेरा अनुमान था वो ई डब्ल्यू एस कैटेगरी में बार बार फेल हो रहा है। पॉलिटिकल साइंस में भी कट ऑफ बहुत ज़्यादा हाई गई थी, क्योंकि इतनी ज़्यादा हाई कट ऑफ किसी भी सब्जेक्ट में नहीं गई थी। मैं छोड़ दूँ एक फिजिक्स विषय को, उसके अलावा किसी में हाई कट ऑफ नहीं गई थी। पॉलिटिकल साइंस में बहुत ज़्यादा हाई कट ऑफ गई। इसके अलावा geography में भी दोस्तों ई डब्ल्यू एस की कट ऑफ है वो हाई रही है। अब हम बात करते हैं इस वीडियो में कि कट ऑफ है वो क्या रही है, तो बने रहिए वीडियो के लास्ट तक जरूर देखिए। तो ये देखिए दोस्तों, मुख्य सूची की कट ऑफ है geography की दो सौ इक्यानवे पॉइंट इक्यानवे, तो ऑलमोस्ट दो सौ बानवे नंबर रही है जनरल कैटेगरी की। और ई डब्ल्यू एस की है दो सौ उनहत्तर पॉइंट पाँच आठ, एस सी की रही है दो सौ इकतालीस पॉइंट तीन नौ, एस टी की रही है दो सौ तीस पॉइंट पाँच छः, ओ बी सी की है दो सौ तिरासी पॉइंट सात दो और एम बी सी की है दो सौ पैंसठ पॉइंट जीरो चार। अब हम बात करते हैं दोस्तों वेटिंग की कट ऑफ की। तो वेटिंग की कट ऑफ है वो दोस्तों जनरल कैटेगरी की है दो सौ छिहत्तर पॉइंट छियानवे, ई डब्ल्यू एस की है दो सौ उनसठ पॉइंट चार चार, एस सी की है दो सौ इकतीस पॉइंट नौ छः, एस टी की है दो सौ पंद्रह पॉइंट आठ छः और ओ बी सी की रही है दो सौ तिहत्तर पॉइंट छः तीन और एम बी सी की है दो सौ सत्तावन पॉइंट चार नौ। अब हम बात करते हैं दोस्तों, जो प्रोविजन लिस्ट की कट ऑफ थी वो आप देख सकते हैं जनरल कैटेगरी की दो सौ अठहत्तर पॉइंट चार पाँच थी और लगभग दो सौ बानवे गई है, तो लगभग चौदह नंबर का डिफरेंस है वो मुख्य सूची की कट ऑफ में रहा है। और यहाँ पे दो सौ छिहत्तर है, तो आप देख सकते हैं लगभग मतलब डबल स्टूडेंट्स को जितना क्लियर किया था। ये देखिए, हम थोड़ी बात और कर लेते हैं साथ में वेटिंग में क्या हो सकता है इस संबंध में थोड़ा बहुत आइडिया मैं आपको दे दूं। लगभग डबल स्टूडेंट में डबल स्टूडेंट आरपीएससी ने क्लियर की थी, उसमें मेरिट थी दो सौ अठहत्तर। और आप देख सकते हैं जो अब मतलब एक तो मुख्य सूची और पचास परसेंट पदों पे लगभग डेढ़ गुने पद हैं वो अभी क्लियर कर रही है आरपीएससी। तो आप देख सकते हैं उसकी कट ऑफ जो दुगने स्टूडेंट थे उससे भी कम जा रही है। देख सकते हैं दोस्तों जनरल कैटेगरी कट ऑफ यहाँ पे दो सौ छिहत्तर नंबर है, दो सौ छिहत्तर।
छियानवे आरक्षित सूची की कट ऑफ, और जो प्रोविज़न लिस्ट की कट ऑफ थी वो थी दो सौ अठहत्तर। तो प्रोविज़न लिस्ट से भी कम जा रही है दोस्तों आरक्षित सूची की कट ऑफ। तो आप जो वेटिंग में उम्मीद लगा रहे हैं दोस्तों, वो आप उम्मीद बहुत ही कम रखें, क्योंकि वेटिंग की कट ऑफ बहुत ही कम रहने वाली है। मतलब ये है कि मात्र दो चार परसेंट का सिलेक्शन हो सकता है वेटिंग के माध्यम से। इसके संबंध में मैं एक विस्तृत चर्चा करूंगा एक किसी और वीडियो में। इस वीडियो में हम बात करते हैं कि कितना अंतर वो हर कैटेगरी में रहा है। ई डब्ल्यू एस में रही है दो सौ चौवालीस, प्रोविज़न लिस्ट में रही है दो सौ चौवालीस, और आप देख सकते हैं मुख्य सूची की कट ऑफ है दो सौ उनहत्तर। तो लगभग दो सौ चौवालीस से आप देखोगे तो पच्चीस नंबर प्लस पच्चीस नंबर हो गए दोस्तों, प्लस पच्चीस, दो सौ चौवालीस से लगभग प्लस पच्चीस नंबर बहुत ही ज़्यादा हाई रही है। पॉलिटिकल साइंस में भी बहुत ज़्यादा हाई थी और इसमें भी है। ऐसे की मैं बात करूँ तो दो सौ इकतालीस नंबर है और यहाँ पे आप देख सकते हैं दो सौ इक्कीस नंबर तो प्लस बीस नंबर है सिर्फ। एस टी की मैं बात करूँ तो दो सौ एक नंबर है और यहाँ पे आप देख सकते हैं लगभग दो सौ तीस है, दो सौ तीस। तो देख सकते हैं यही मेरा अनुमान था लगभग कि कट ऑफ है वो इसके आसपास ही जाने वाली है। इसकी भी हम इस वीडियो में बात करेंगे। ओबीसी है दो सौ तिरासी और यहाँ पे ओबीसी आप देख सकते हैं दो सौ इकहत्तर, तो लगभग बारह तेरह नंबर का ही ओबीसी में डिफरेंस है। और एमबीसी की मैं बात करूँ तो दो सौ पैंसठ थी मुख्य सूची की कट ऑफ और यहाँ पे प्रोविजन लिस्ट किया दो सौ तैंतीस, तो लगभग प्लस बीस ही यहाँ पे है। तो इतनी ही कट ऑफ मैंने बताई थी आपको। अब मैं बात करता हूँ मेरी कट ऑफ की, तो आप देख सकते हैं जनरल कैटेगरी की मैंने दो सौ नब्बे से दो सौ बानवे बताई है और एकदम दो सौ बानवे ही रही है। ई डब्ल्यू एस की ज़रूर मिस्टेक है दोस्तों, बहुत ज़्यादा हाई जा रही है, इसका क्या कारण है पता नहीं। मेरा अनुमान दो सौ इकसठ था, इकसठ का ही था, दो सौ इकसठ का ही, लेकिन दो सौ सत्तर के ही टच हो गई कट ऑफ। तो बहुत ज़्यादा वेरिएशन है वो आ रहा है, क्या कारण है क्या नहीं है बिल्कुल समझ से परे है। लेकिन एस सी का मेरा अनुमान बिल्कुल सटीक है, दो सौ छत्तीस से दो सौ चालीस। आप देख सकते हैं वो वीडियो मैंने आपको बताया था, आई बटन में उसका लिंक मैं दे दूंगा। अगर आपका भी कोई सब्जेक्ट है जिसका रिजल्ट आना अभी बाकी है तो आप एक्सपेक्टेड कट ऑफ देख सकते हैं। लेकिन दोस्तों ई डब्ल्यू एस पे विश्वास थोड़ा कम ही करना, क्योंकि E W S, E W S और एस टी ये दो कट ऑफ में थोड़ी गड़बड़ आ रही है, इसका कोई अनुमान है वो नहीं लग रहा है। इसके लिए अब पता नहीं क्या है क्या नहीं है, लेकिन ये दो कट ऑफ हैं कभी कम रहती हैं कभी ज़्यादा रहती हैं, तो इसका कोई अनुमान नहीं है। अब बात करेंगे दोस्तों जो और रिजल्ट आएंगे, शायद कल क्या छुट्टी है क्रिसमस की, तो शायद कल रिजल्ट आपको देखने को नहीं मिलेगा। आगे आने वाले वीक में सभी रिजल्ट हैं वो आराम से आ जाएंगे। तो दोस्तों मिलते हैं जल्दी दूसरे वीडियो में। Thank you, जय हिंद, जय भारत।